तो अब तक हमने हमारी 7 एक्सरसाइज को अच्छे से कर लिया है और मुझे उमीद है आपने भी बहुत अच्छे से इसको सीखा भी होगा और अपने फियर नोटबुक भी कंप्लेट की होगी तो आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है अक्सरसाइज 7 भी most important questions हैं सभी statement वाले question है आपने हर statement को अच्छे से पहले पढ़ना है फिर समझना है और उसके बाद उसका answer करना है ठीक है तो आज मैं इसका solution आपके सामने कर रहा हूँ तो देखिए first question है हमारा the sum of Ritu's age and Asu's age is 25 तो पहले आपको statement को समझना है कि Ritu और आशू इन दोनों की age का जो sum है वो किसके equal given है 25 के equal given है Ritu is 12 years old जो Ritu है उसकी age 12 years है तो write an equation to find Asu's age यदि direct यही पूछा जाए यदि optional के उससल है कि Asu की age क्या है तो आप बता सकते हों कि दोनों का sum 25 है और Ritu की जो age है वो 12 है तो Asu की age कितनी रह जाएगी आप minus कर दोगे तो 13 years age आ जाएगे और आप answer tick कर सकते हो और यदि statement के according आपको लिखना हो तो उसके लिए आप क्या करोगे सबसे पहले क्या लिखोगे let Asu's age जो Asu की age है हमें जिसकी find करने हैं उसको हम क्या let कर लेते हैं x years and given that Ritu's age जो Ritu की age है वो हमें given at 12 years given that sum of Asu's age and Ritu's age is equal to 25 years तो according to statement या according to question sum of Asu's and Ritu's age तो देखो आशू की age हमने क्या let किया है x years और Ritu की age क्या given है 12 years दोनों का sum किसके equal है 25 years के क्योंकि statement के according है तो अब आपको x की value यहां से find करने है transpose करके तो 25 minus 12 is equal to 13 तो x की value 13 है और x को हम क्या let करके चले थे आशू की age तो thus age of Asu is equal to 13 years तो इस तरह से है आपका जो question number 1 है या first है यह complete हो चुका है अब आप देखिए question number second second question में क्या statement है a number decreased by 4 जैसा कि आपको पता है जब decreased आ जाए तो हमें minus करना है is equal to minus 6 find the number आपको number find करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे let required number भी बिल्कुल easy कि उसे ने x तो आप सबसे पहले उस number को क्या let कर लेते हो वो number क्या है x है अब देखिए according to question ए number decreased by 4 वो जो number है उसमें से हम 4 को subtract करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा is equal to minus 6 तो which is required equation तो पहले आपको एक equation भी बनाने है तो equation हमारी यह बन चुकिया है x minus 4 is equal to minus 6 क्योंकि एक number है उसमें से decrease करना है हम यह 4 को decrease करना है तो हम क्या करेंगे minus करेंगे increase करना होता तो फिर हम यहाँ पी क्या करते प्लस कर देते हैं तो जब हम उसमें से 4 को decrease करेंगे तो 21 के equal आएगा minus 6 के तो अब आपको यह बताना है कि वो number क्या है तो अब equation तो हमारे पास यह आ जाएगी अब इसको हम solo करेंगे यह rule आपको पता ही है जिसकी value हमें find करनी है उसको एक ही तरफ रख लेंगे उसके अंदर जो भी subtract है उसको add कर देंगे जो add है उसे subtract कर देंगे तो minus 6 as it is minus का 4 उदर जाके plus 4 हो जाएगा तो x की value जब एक sign minus का हो दूसरा plus का हो तो आपको बता रखा है subtraction is compulsory subtract तो आपको करना ही है 2 आएगा अब इन दोनों में से कौन सा बड़ा है 6 तो 6 से आगे sign क्या है minus तो हम minus का use करेंगे तो x की value है वो क्या जाएगी minus 2 तो required number जो होगा वो होगा हमारा x की value minus 2 अब देखे इसके बाद question number third third question की क्या statement of first भी complete हो चुक है second हो चुक है अब देखे third 7 times a number decreased by 3 किसी number का 7 times decreased है minus करना है कि इसको 3 को equal to 18 तो find the number तो इसमें भी वही करेंगे हम question number third में let required number be x according to question 7 times a number तो उस number का 7 times decreased by 3 तो उसमें से हमें 3 को subtract करना है is equal to 18 तो वो 18 के equal आ जाएगा which is required equation ये हमारी equation भी बन चुकी है अब इसे solo करना है तो 7x किसके equal हो जाएगा 18 minus का 3 उदर जाके plus 3 हो जाएगा तो 7x is equal to 21 x की value के आएगी 21 upon 7 is equal to 3 तो आपके पास x की value जो है वो 3 है तो required number जो होगा x वो किसके equal आजाएगा 3 तो इस तरह से question number 3 तक complete हो चुका है अब देखिए next questions तो आप देखिए question number 4 फोर्थ की क्या statement है 1-5th of a number is 9 find the number बिल्कुल simple question है फोर्थ का इसमें भी आपको required करना है let required number be x तो according to question 1-5th 1-5th का मदब होता है 1 upon 5 किसका 1-5th यह ओफे number उस number का और वो number हमने क्या let किया है x तो 1-5th of a number is 9 9 के equal है find the number तो बिल्कुल simple है देखो x वन जा x upon में 5 is equal to 9 अब आपको पता ही है हमें value x की find करने है x की upon में क्या है 5 तो 5 divide में है तो multiply हो जाएगा तो 9 multiply with 5 तो x की क्या value आजाएगी 45 तो जो required number होगा हमारा वो क्या होगा 45 होगा इसके बाद देखिए question number 5 5th question में cash statement है how old is romance आपको romance की age बता रहे है कि वो उसकी age कितनी है if 10 years ago 10 साल पहले he was 25 years old यदि ये question वैसे ही optional आते है तब तो आप ये easy side method है 10 साल पहले उसकी age यदि 25 है तो आज उसकी age क्या है तो 10 add कर देंगे उसके अंदर 35 age आ जाएगी बट यदि ये subjective type में क्योंसे न आ जाए तो फिर आपको ये जो working मैं कर रहा हूँ वो एक करके दिखानी पड़ेगे तो इसके लिए हम let कर लेते हैं let present age of romance romance की जो present age है उसे हम let कर लेते है वो क्या है x years अब देखिए according to question जो रमेज की आज present age है उसमें से यदि हम 10 minus कर देता है क्योंकि इसमें लिखा हुए 10 years ago 10 साल पहले तो जब 10 साल पहले की बात आती है तो हम minus करते है और जब बाद की बात आए भी 10 साल बाद उसकी age इतनी हो जाएगी तो हम उसके अंदर क्या करेंगे प्लस करेंगे इस बात को आपने याद रखना है तो अगे देखिए x minus 10 किसके equal हो जाएगा देखो आज जो age है वो है x years उसमें से 10 साल पहले जो age होगी वो किसके equal given है इसकी 25 years के तो यह age है 10 years ago और यह है 25 जो की 10 साल पहले age है तो दोनों को equal रख दोगे तो यह हमारी क्या जाएगी equation आजाएगी अब इस equation को solve करना है आपको यह rule पता यह minus 10 है तो plus 10 हो जाएगा तो x की value क्या जाएगी 35 तो last में आप क्या लिख दोगे 10 रमेश is 35 years ठीक है अब देखिए इसके बाद हमारा question number 6 है 6th question थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना है क्योंकि थोड़ी statement भी बड़ी है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ इसके अंदर वैसे बिलकुल easy question है कुछ reason होंगे इसके अंदर देखिए अब question number 6 अपूर received 3 4th जैसे ये 1 5th को हमने क्या लिखा था 1 upon 5 तो इसी तरह से 3 4th को हम लिखेंगे 3 upon 4 किसका 3 upon 4 of all votes cast in the election for school president देको school president को select करने के लिए एक election हुआ है और उस election के अंदर जो students है उन्होंने voting किया है तो उन जितने भी votes डले हैं उनका 3 4th part जो है वो किसने receive किया है अपूरो ने receive किया है तो अब आपको फिर ये भी लिखता आगे if he received 8706 votes how many students voted तो आपको ये बताना है 876 votes यदि receive किया है अपूरो ने तो आपको ये बताना है कि total कितने students है जिन्होंने vote किया है तो let कर लेते हैं let total number of students voted is equal to x माल लो x बच्चे है जिन्होंने vote किया है अपूर्व रिसीवड वोट्स कितने वोट्स रिसीव किया है according to statement 3,4 तो 3 upon 4 of all votes तो all votes कितने है x तो इसकी multiply किसे कर देंगे x तो ये क्या बन जाएगा मजब multiply करेंगे तो 3 x upon 4 इतने vote रिसीव किये हैं अपूर्व में but actual में he received votes उसने actual में कितने वोट्स लिये है 876 तो according to 3 x upon 4 ये वोट्स है जो रिसीव किये हैं अपूर्व ने और actual में कितने किये हैं 876 तो दोनों को equal रख देंगे तो अब हम यहां से x की value find करेंगे उससे पहले पहले इस 4 को हटाना होगा तो ये उदर जागे क्या हो जाएगा multiply हो जाएगा अब देखिए 3 x किसके equal है इन दोनों की multiply कर देंगे देखिए 6 x 24 2 7 x 28 plus 2 30 0 3 8 x 32 plus 3 35 तो अब x की value हमें find करनी है तो 3504 को 3 से divide कर देंगे तो ये देखिए 3 बन जा 3 फिर 3 बन जा 3 0 है 6 3 जा 18 8 3 जा 24 तो 1168 तो लास्ट में हम क्या लिखेंगे दस टोटल नंबर ओफ स्टुडेंट्स दस टोटल नंबर ओफ स्टुडेंट्स हू वोटेड इस इक्वल टू डबल वन शीक्स एक तो इस तरह से यह क्योंसे नंबर 6 ता अपसा complete हो चुका है अब देखिए नेक्स्ट केस्ट अब देखिए इसके बाद है क्योसे नंबर 7 आफ्टर गेनिंग 15 केजी मिशा वेट 60 केजी वाट वाट वाज हर प्रीवियस वेट निशा का 15 केजी वेट बढ़ने के बाद उसका जो वेट है वो 60 केजी हो जाता है तो आपको यह बताना है कि उ उसका जो वेट था वो क्या था बिल्कुल सिंपल क्योशन है तो इसके लिए सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं लेट प्रीवियस वेट ओफ निशा निशा का जो प्रीवियस वेट है वो क्या है X केजी तो according to question जो प्रीवियस वेट है उसके अंदर यदि हम 15 केजी वेट एड कर देते हैं तो उसका जो वेट है वो क्या हो जाएगा 60 केजी तो यह हमारी equation आजाएगी which is required equation तो अब X की value आपको find करने तो 60 माइनस 15 is equal to 45 तो लास्ट में लिएक तो 10 हर previous weight is equal to 45 केजी तो इस तरह से आपका question number जो 7 है वो complete हो चुका है अब देखिए इसके बाद question number 8 तो 8th question में आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा क्या statement है एक pole X meters long एक pole है जिसकी length क्या है total length है इसकी X meters कितनी है इसकी length X meters is broken into two parts ये जो pole है ये two parts में तूट गया है वो हमें नहीं पता कहां से तूटा है यहां से भी तूट सकता है यहां से यहां से तूटा है, suppose कर रहे हैं, हो सकता है, उपर से भी तूटा हो, तो यहां से हमने लेट कर लिया, तो यह है फाइव मीटर, यहां से लेकर यहां तक का जो डिस्टेंस है, वो कितना है, फाइव मीटर, और पूरा जो पॉल है, उसकी लेंथ किसके एकवल है, एक्स मीटर के, और ज तो क्या हो जाएगा पूरे pole की length कितनी है x और उसमें से हम 5 को subtract कर देते हैं तो यह क्या बच जाएगा x minus 5 meter तो इसकी जो length है यहां से यहां तक की वो हो जाएगी x minus 5 meter तो लिखना कैसे है तो सबसे पहले हम लिख लेते है length of pole जो pole है उसकी length कितनी है x meters and length of one part जो one part है उनमें से उसकी length हमें given है 5 meters तो then length of other part length of other part तो जो full length है उसमें से subtract कर देंगे first part की length को तो x minus 5 meters तो यह हमारा जो first part है वो complete हो चुका है इसकी length क्या जाएगी x minus 5 other part की अब देखिए इसका जो second part है उसमें क्या कहता है if the other part is 6 meters यदि other part जो है यहाँ से यहाँ तो यह 6 meter का distance हो तो write an equation आपको equation लिखनी है तो according to question other part की length क्या थी x minus 5 जो कि किसके equal given है 6 के तो which is required equation यह हमारे पास equation आ जाएगी और फिर हम इस equation को solo करके उसकी length defined कर लेंगे तो x किसके equal हो जाएगा 6 यह minus का 5 उदर जाके प्लस 5 हो जाएगा तो यह हो जाएगा 11 तो दस total length of pole is 11 meter तो इस तरह से हमारे पूरा pole है उसकी value जो हो जाएगी 11 meter यह आप simple x की value फूच रखिया तो क्या जाएगी 11 तो इस तरह से हमारे question 8 complete हो चुके हैं अब देखिए इसके बाद 9th question अब देखिए इसके बाद question number 9th the teacher tells the class that the highest marks obtained by a student in her class is three times the lowest marks minus 7 तो देखो teacher ने क्या बताया बच्चों को कि जो एक एक बच्चा है जो जिसके highest marks है वो किसके equal है three times the lowest marks minus 7 तो सबसे पहले हमें अच्छा फिर उसके बाद क्या कहते है कि if the highest marks are 86 यदि highest marks 86 हो find the lowest marks तो इसके लिए आप सबसे पहले क्या करोगी let lowest marks तो lowest marks को हम let कर लेते हैं वो क according to statement highest marks कितने होंगे तो यह देखिए three times किसका three times lowest marks का और lowest marks हमने क्या लेट किया है x minus 7 और उसमें से फिर 7 को हमें subtract भी करना है तो lowest marks क्या है x highest marks कितने हो जाएंगे 3x minus 7 but highest marks is equal to 86 तो according to question जो यह 3x minus 7 है वो equal हो जाएगा 86 के क्यों क्योंकि यह भी highest marks है according to lowest marks और यह given ही है तो which is required equation यह हमारी equation बन जाएगी अब इसे हमें सोल करना है तो 3x किसके equal होगा 86 minus का 7 जागे पलस हो जाएगा तो 3x किसके equal होगा इन दोनों को जब हम add करेंगे तो 93 और x की value क्या जाएगी 93 अपॉन 3 3 3 जा 9 1 तो x की value 31 है तो last में हम क्या लिख सकते हैं 10 lowest marks is equal to 31 तो यह आपका जो question है complete हो चुका है अब देखिए last question अब देखिए हमारा question number 10 है और इस video का हमारा यह last question है 10 बाकी के जो remaining questions होंगे exercise 7 week के वो हमारी next video में हम करेंगे तो देखिए सबसे पहले क्या statement है इसकी बैनी thinks of a number subtract 18 from it बैनी ने एक number think किया है सोचा है और फिर उसमें से 18 को subtract किया है and divides the difference subtract करने का जो difference आया है उसको उसने किस से divide किया है 3 से the result is minus 4 तो उसको divide करने के बाद जो result आएगा वो होगा minus 4 तो आपको बताना है कि वो number क्या है तो सबसे पहले हम let कर लेते है रिक्वाइड नंबर भी एक्स तो according to question ध्यान देना बैनी ने एक number सोचा था जो था एक्स उसने क्या किया फिर इसमें से 18 को subtract किया सब्ट्रेक्ट करने के बाद जो difference है वो क्या आगया x-18 क्योंकि हम x में से 18 को subtract नहीं कर सकते क्योंकि यह like terms नहीं है इस वोज़े से तो यह x-18 ही रहेगा यह इसका difference होगा एक्स का और 18 का difference क्या होगा x-18 और इसको डिवाइड करना है इसको डिवाइड करना है 3 से तो डिवाइड करने के बाद जो result आएगा वो होगा और solve करके देखना आपके पास answer क्या आजाएगा minus 4 आजाएगा तो यह हमारा क्या है इसके difference को 3 से डिवाइड किया तो result क्या आगया minus 4 which is required equation यह हमारे पास equation है अब हमने इसकी help से x की value find करनी है तो सबसे पहले x-18 जो numerator की form में वो ऊपरी रहेगा जो denominator में divide है उसकी multiply कर देंगे पहले 4 के साथ minus 4 के साथ तो x-18 किसके equal होगा minus 12 के और x की value हमें क्या करनी है अब देखो minus 12 as it is minus 18 जाके क्या हो जाएगा plus 18 तो x की value क्या जाएगी plus 18 और minus 12 एक minus है दूसरा plus है subtraction is compulsory तो plus 6 आ जाएगा क्योंकि 18 बड़ा है और 18 से पहले क्या sign है plus का तो x की value जो हमारे पास 6 है तो thus required number is 6 तो वो जो हमारा required number होगा बस इस तरह सी हमारा क्योंचन complete हो चुका है और मैं आपको इपर checking करके भी दिखा देता हूं इसकी देखो यह क्या था x-18 upon 3 था ना तो यहां x के place पे हम क्या value put कर देंगे 6 तो 6-18 upon 3 तो 6 में से जब 18 को subtract करेंगे तो देखो यह plus है यह minus है subtraction is compulsory तो minus 12 और upon में क्या एगा 3 अब 3 से जब 12 को cut करेंगे 4 और यह minus है तो answer क्या आगया minus 4 आप देख सकते हो यह क इसके equal है minus 4 के equal है तो इस तरह से यह question number 10 भी हमारा complete हो चुका है उम्मीड करता हूं कि बहुत अच्छे से आपने इस questions को सीखा होगा और आपने अपनी fair notebook भी complete करनी है थैंक्यू